नमस्कार, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सावन का महीना शुरू हो चुका है। सावन का महीना हिंदू धर्म के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। 25 जुलाई 2021 से शुरू हो चुके इस महीने का स्वागत सब उपवास रखकर करते हैं। सावन का महीना शिव जी का महीना माना जाता है और इस पूरे महीने शिव जी की पूजा की जाती है। लोग उपवास रख के शिव जी की पूजा करते हैं। सावन के सभी सोमवार को उपवास किया जाता है। सबके उपवास रखने का तरीका अलग होता है। कुछ लोग पूरे महीने उपवास रखते हैं, कुछ लोग केवल सोमवार के दिन उपवास रखते हैं और कुछ केवल पूजा करते हैं। सोमवार के उपवास में भी कुछ लोग पूरे दिन फलहार करते हैं या फिर रात के समय संपूर्ण भोजन करते हैं या फिर रात के समय एक अनाज वाला भोजन करके ये उपवास तोड़ते हैं। आप अपने अनुसार इस उपवास को रख सकते हैं। बहुत से लोगों को ये दुविधा होती है कि सोमवार के उपवास के दिन क्या खाएं, तो आज मैं आपके साथ यही शेयर करने आई हूँ। पूजा पाठ के बाद सावन के व्रत में अपने दिन की शुरुआत हेल्दी ड्रिंक के साथ करें, जैसे कि फलों का ताज़ा जूस या फिर नींबू पानी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। जब हम सब उपवास रखते हैं तो हम उपवास के तुरंत बाद चाय पीते हैं, जो कि गलत है। उपवास में आप पूरे दिन फलहार पर रहते हैं। ऐसे में अगर आप खाली पेट चाय पीते हैं तो उससे आपको एसिडिटी और गैस की समस्या हो सकती है। आप चाय पिए, लेकिन पहले कुछ फलाहार करने के बाद। अगर आपका उपवास नहीं है, आप केवल पूजा करते हैं तो आप आराम से चाय पीजिए, लेकिन उपवास है तो कम ही चाय पीजिए, क्योंकि इससे आपको कब्ज, एसिडिटी, पेट में जलन जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। अब ड्रिंक के बाद बारी आती है दोपहर के खाने की। अब क्योंकि आपने सुबह केवल तरल पदार्थ लिया है और दोपहर के खाने को अभी भी काफ़ी ज़्यादा समय है, तो आप बीच में फलों का सेवन करें या फिर सबसे बेस्ट है आप ड्राई फ्रूट्स का सेवन करें, जिससे आपको एनर्जी भी बनी रहेगी। सावन के उपवास महिला और पुरुष दोनों करते हैं। पुरुषों को काम पे जाना होता है, इसलिए उन्हें एनर्जी की ज़रूरत होती है और प्रत्येक महिला एक वर्किंग लेडी होती है। कुछ घर संभालती हैं तो कुछ ऑफिस। ऐसे में ज़रूरी है कि आपकी बॉडी में एनर्जी बनी रहे, इसीलिए व्रत के दिन भूखे पेट बिल्कुल ना रहें, ड्राई फ्रूट्स का सेवन करते रहें। इसके अलावा आप फलों का भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट का सेवन करना ज़्यादा आसान है। दोपहर और सुबह के बीच का जो समय होता है वो सबसे ज़्यादा व्यस्त समय होता है। ऐसे में ड्राई फ्रूट आप आराम से खा सकते हैं काम करते करते और आपकी बॉडी में एनर्जी भी रहेगी। इसके बाद बारी आती है लंच की। लंच के लिए बहुत सारे उपाय हैं, जैसे कि फलाहारी भोजन। आलू, लौकी, कद्दू, अरबी और टमाटर जैसी सब्जियों को आप घी और जीरे के तड़के के साथ बनाएं और इसे कुट्टू के आटे की पूड़ी के साथ खाएं। अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि अगर इतना खाना खाएंगे तो व्रत किस बात का।
लेकिन ऐसा नहीं सोचना चाहिए। अगर आप ये सोच के भूखे रहेंगे तो आप अपने बॉडी के साथ अन्याय कर रहे हैं। उपवास से लोगों की श्रद्धा जुड़ी होती है। साथ ही ये जो उपवास के नियम हमारे पूर्वजों ने बनाए हैं, इसके पीछे का साइंटिफिक कारण कहता है कि यह हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करते हैं। इतने समय से हम तला भुना, वेज नॉन वेज कई प्रकार के खाने खाते हैं और ऐसे में अगर हम इसी को लगातार खाते रहेंगे तो हमारी बॉडी के अंदर बीमारियां उत्पन्न हो जाएगी। इसीलिए हमारे पूर्वजों ने बीच बीच में ये व्रत का नियम बनाया जिससे कि हमारी बॉडी क्लियर हो जाए और डिटॉक्सिफाई हो जाए। साथ ही लोग पूजा पाठ भी करते हैं तो मन भी शांत हो जाता है, श्रद्धा भी जुड़ी रहती है। इसीलिए व्रत में भूखे रहना कोई ज़रूरी नहीं है। आप फलाहारी भोजन करते रहें, थोड़ा थोड़ा खाते रहें। लंच के बाद वाले समय में आप फल खा सकते हैं, शाम के समय आप चाय पी सकते हैं। हर प्रकार का फल का सेवन आप इस व्रत में आराम से बेझिझक कर सकते हैं। और याद रहे, पूरे दिन पानी बहुत अच्छे से पीते रहें जिससे कि आपकी बॉडी में बिल्कुल भी डिहाइड्रेशन ना हो। लोग सोचते हैं बारिश का महीना है, मौसम ठंडा है, प्यास नहीं लग रही तो पानी नहीं पीते हैं। प्यास लगे या नहीं लगे, आपको पानी पीते रहना है। रात के समय आप चाहे तो किसी भी मिल्क प्रोडक्ट का सेवन कर लीजिए, दूध या फिर दही। बहुत से लोग रात में दही नहीं खाते हैं तो वो फलों का सेवन कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो आप कुट्टू के आटे की पूड़ी या फिर सब्ज़ी कुछ भी बना के खा सकते हैं। इस तरह का डाइट प्लान अगर आप सोमवार के उपवास के लिए फॉलो करते हैं तो आप पूरे दिन एनर्जी से भरे रहेंगे। अगर उपवास के समय आप ज़बरदस्ती भूखे रह के उपवास रखते हैं, आपके अंदर चिड़चिड़ापन आएगा, आप लोगों पे अपना गुस्सा उतारेंगे, तो फिर ऐसे व्रत का क्या फ़ायदा जिसमें कि आप लोगों को दुख पहुंचाएं। तो इससे अच्छा है फलाहारी भोजन करते रहें। तो ये तो बात हो गई कि हमें व्रत में क्या खाना चाहिए। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इस व्रत में हमें किन चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए। सावन के पूरे महीने नॉनवेज का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसके पीछे दो कारण हैं। पहला तो ये, इस महीने हमें भगवान की भक्ति करनी है तो भगवान की भक्ति के लिए नॉनवेज का त्याग तो करना ही पड़ता है। और दूसरा रीज़न, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन, आप 11 महीने नॉनवेज खाते हैं और एक महीने नॉनवेज नहीं खाते हैं तो आपकी बॉडी अंदर से डिटॉक्सिफाई हो जाएगी और आप अगले 11 महीने आराम से नॉनवेज खा पाएंगे। इसके अलावा मदिरा का सेवन या नशे नहीं करने चाहिए। लोग शिव जी की भक्ति के नाम पे केवल नशा करते हैं, जो कि पूरी तरह से गलत है। बस इतनी सी ही बातों का आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा व्रत में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, इस पर दो वीडियो मैंने पहले से ही बनाया है, जिसका कि लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो ये तो थी सावन के सोमवार के बारे में कुछ विशेष बातें। इसके अलावा अगर आपको कुछ जानना है, आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर ये सारी बातें आपको अच्छी लगी हो, आपको कुछ नया सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching.